पाकिस्तान के कराची में 20 फरवरी से लेकर 9 अप्रेल तक यानी 49 दिनों में 3265 फ्लाशे पहुची हैं, ये खुलासा शहर के प्रशासम के आंख दोसे भुआ है, हाला कि इसको लेकर कोई ओफिशियम वयान सामने नहीं आया है कि ये मौते कोरोना वाइरस के कारण हुई है या फिर प्राकृतिक हैं, आपको बता दे कि शहर में कोरोना का प्रकोग बढ़ता जा रहा है और अस्पतालों में कोरोना के मरीजों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है, कराची मेट्रोपोलिटन कॉर्पोरेशन के मताबग पिछले 49 दिनों में 181 शव सी एक कब्रिस्तान म 76 यासिनाबाद कब्रिस्तान में 273 सखी हसन कब्रिस्तान में 30 शवल मूर कब्रिस्तान में 681 शव मुहम्मद शाह कब्रिस्तान में उनसब शव घासद बाबा कब्रिस्तान में और 430 शव सिद्धिकाबाद कब्रिस्तान में दफनाए गए इसी तरह पश्चिमी शहर में 155 सलीमबाद कभी सान्में worth कभी सान्में उनी Palestinian अंनीज गाजिवाबाद कभी सान्में चावन शब जुनाट वाकी कभी स्तानि लिड्राइक मांस स्थosky eme जीह कभी सानि पांस शब याकुवाबाद कभी सानि 44 शव गोशने वहार कब्रिस्तान में, 90 शव इबराहिम अली भाई कब्रिस्तान में, 25 शव तोहार में गोट में और 89 शव मक्छ गोट में दफनाए गए, पूर्वी शहर में 128 शव मंगोट कब्रिस्तान में और 14 शव पीजी एचस कब्रिस्तान में दफनाए गए, मालर कब्रिस्तान में, 93 शव सौधवाद कब्रिस्तान में, 160 मॉडल कॉलोमी में, 5 शव कॉलोमी गेट कब्रिस्तान में, 15 शव हैदर शाह कब्रिस्तान में, 2 मासून शाह कब्रिस्तान में, 49 शव मालोमादाद राभी गोट कब्रिस्तान में और बासच इसमाइल गोट कब्रि पाकिस्तान में दफनाए गए। आपको बता दे कि कराची सरकारी अस्पतालों से मिली जानकारी के मताबिक 10,791 पेशिंट 2020 के पहले की महिनों में इमजेंसी में लाए गए थे। हाला कि ये साफ नहीं है कि इमें से कितनी केस कोरोना वाइरिस के थे। पाकिस्तान में कोरोना की जाच की संख्या बहुत कम है जिसके कारण साफ तौर पर ये माना जा रहा है कि इमें से काफी केस कोरोना वाइरिस के हो सकते हैं। हाल ही में सिंध इलाके से भी जिस तरह की खबरे सामने आ रही हैं, उनसे भी साफ है कि पाकिस्तान से सही आंक्टे सामने नहीं आ पा रही हैं।